IGMDP ये क्या है? क्या आपने इसके बारे में गूगल किया? क्या आपने यूट्यूब पे सर्च किया? हो सकता है कि आपको इसके बारे में पता हो, लेकिन क्या आपको ये पता है कि IGMDP कोई प्रोग्राम है जो हमारे मिसाइल डेवलपमेंट में भारत के लिए इस्तेमाल किया जाता था? इसके अंदर नाग, आकाश, अग्नि, त्रिशूल ऐसी मिसाइल डेवलप की गई है। इन मिसाइलों के बारे में क्या आपको जानकारी है? अगर ये सब आपको पता करना है तो आइए मैं आपको लेके चलता हूँ इस सब इन्फॉर्मेशन के लिए इस वीडियो के अंदर। IGMDP, जैसा मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, IGMDP यानी I for integrated, G for guided, M for missile, D for development, P for plan. Integrated guided missile development plan. ये भारत का पहला इंडिजीनियस मिसाइल डेवलपमेंट प्लान था। इसके अंदर अग्नि, धनुष, पृथ्वी, नाग, आकाश ऐसी मिसाइल्स का डेवलपमेंट हुआ है। इसकी शुरुआत 1983 में डॉक्टर APJ Abdul Kalam ने की थी, जो ये चाहते थे कि India खुद के लिए मिसाइल बनाए, ना कि बाहर के देशों से मिसाइल ली जाए या टेक्नोलॉजी ली जाए। इसके अंदर जैसा मैंने आपको पहले बताया, अग्नि, आकाश, त्रिशूल, पृथ्वी, नाग, ये 5 मिसाइल डेवलप की गई थी। 2008 में DRDO ने इसको सक्सेसफुली कंप्लीटेड प्रोग्राम मान लिया। क्यों मान लिया? क्योंकि डीआरडीओ ने कहा अब हमारे पास सफिशिएंट टेक्नोलॉजी है खुद मिसाइल डेवलप करने की, और हमें अब किसी से कोई डर की बात नहीं है। डीआरडीओ के बारे में हम अगले वीडियो में आपको बताएंगे, लेकिन फ़िलहाल एक छोटी सी जानकारी। डीआरडीओ 1958 में बनाया गया था। इसके अंदर 3 डिपार्टमेंट्स को मर्ज किया गया, technical development establishment, directorate of technical education और production with defence science and organisation. ये मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस में आता है और ये एनहेंसिंग सेल्फ रिलायंस यानी भारत बिना किसी की मदद के खुद वॉर के और वेपन ग्रेड टेक्नोलॉजी को अपग्रेड कर पाए, इसके लिए ये ऑर्गेनाइजेशन सेटअप है। अग्नि, इसकी शुरुआत 2002 में हुई। अभी रिसेंटली 2018 में अग्नि 4 को लॉन्च किया गया। बहुत सारी इंफॉर्मेशन है, लेकिन हम एक छोटी सी इंफॉर्मेशन जो आपको कभी भी काम में आ सकती है। अग्नि एक बैलिस्टिक मिसाइल है, intercontinental capable ballistic missile, और ऐसी मिसाइल सिर्फ US, China, Russia, UK, France और इजराइल के पास। बाकी टेक्निकल इंफॉर्मेशन है, अगर आपको जाननी हो तो आप इसको वीडियो को धीरे धीरे देख सकते हैं।
पृथ्वी, ये भी एक बैलिस्टिक मिसाइल है, लेकिन अग्नि जैसे कि लॉन्ग रेंज थी, ये शॉर्ट रेंज है। prithvi 1 और पृथ्वी 2 दो मिसाइल डेवलप की गई है। जो पृथ्वी को नेवल वेरिएंट है, यानी जो हमारे जहाजी बेड़े हैं उनके लिए जो वेरिएंट पृथ्वी का यूज़ किया जाता है उसे धनुष कहते हैं। ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, ये आपकी यूपीएससी या किसी भी एग्ज़ाम में पूछे जा सकते हैं। नाग, जो कि fire and forget anti tank guided missile है। Akash supersonic surface to air missile है। और त्रिशूल, जो कि quick reaction surface to air missile है। ये आपका अब सरफेस टू एयर क्या होता है, ये चीज़ यहाँ पे थोड़ी सी हम समझेंगे। सरफेस टू एयर मिसाइल, जैसे हालांकि हमने आपको समझाया बहुत सारी मिसाइल, दो बैलिस्टिक मिसाइल थी, दो सरफेस मिसाइल है। तो बैलिस्टिक मिसाइल यहाँ से कहीं से किसी तरीके से छोड़ी जा सकती है, यानी आप इसको शिप से भी छोड़ सकते हैं, आप इसको टैंक से भी छोड़ सकते हैं, तो इसको दोनों तरीके से छोड़ा जा सकता है। लेकिन इसकी ट्रेजेक्ट्री एक पैराबोला टाइप होती है या सेमी सर्कल टाइप होती है। ये पहले अर्थ की एटमॉस्फेयर के बाहर जाता है और फिर नीचे आता है। जबकि क्रूज मिसाइल ये डायरेक्ट क्लोज रेंज मिसाइल होती है जो सीधी अटैक करती है बिना अपना पाथ चेंज किए। तो ये अर्थ के एटमॉस्फेयर के अंदर ही रहती है और जेट टेक्नोलॉजी को यूज़ किया जाता है इसके अंदर। तो ये आपको हमने एक छोटी सी जानकारी दी है मिसाइल्स के बारे में। इसका हम रिवीजन कर लेते हैं। हमने कौन कौन सी मिसाइल देखी? हमने देखी अग्नि, हमने देखी आकाश, हमने देखी त्रिशूल, हमने देखी नाग और हमने देखी पृथ्वी। पृथ्वी का नेवल वेरिएंट यानी जहाजी बेड़ों के लिए जो यूज़ किया जाता है उसका नाम है धनुष। डीआरडीओ कब फॉर्म हुआ था? 1958 में। और आपका IGMDP यानी integrated guided missile development plan ये कब शुरू हुआ था? 1983 में। कब कंप्लीट हो गया? 2008 में। तो आपका वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। इसी तरह देखते रहिए हमारा चैनल 100lid और प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिए, इसका बटन आपको नीचे दिख जाएगा। Thank you.